मानिय अध्यक्ष जी को छूती हुई मुश्तर पहुची है मैं विश्वास मत का विरोध करने के लिए खड़ी हुई हूं हर वक्ता ने चर्चा के शुरुवात जनादेश की व्याक्षा करते हुए की दो परस्पर विरोधी व्याक्षाएं इस सदन में जनादेश की रखी गई हुई सत्ता पक्षका कहना है कि ये जनादेश गचबंदन की सरकार के लिए था कोईलीशन के लिए था मेरी उसे प्रतपरश्ण पूछा गया है कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलीशन के लिए था ये प्रश्ण अभीतद अनुक्तरी है मैं उम्मिद करूँगी कि कल्प धानमंत्री जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलिशन के लिए था अध्यक्ष जी जनादेश की जो व्याख्या चाहें आप सुविकार करें लेकिन एक द्रिश जो इस सदन में उपस्थित हो रहा है उसकी अंदेखी आप नहीं कर सकते है आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और बिखरा हुआ विपक्ष होता था लेकिन आज बिखरी हुई सरकार है और एक जुट विपक्ष है क्या ये घृष्या अपने आप में जनादेश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा है लेकिन अध्यक्ष जी यह इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज्य का सही अधिकारी अपने राज्या अधिकार से वन्चित कर दिया गया त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी प्लापर में यही घटना धर्मराज युदिष्टिर के साथ वह पी थी जब धूर्ट शकुनी की धुष्ट चालों ने राज्च के अधिकारी को राज्ज से बाहर कर दिया था अध्यक्ष्टी यदि एक मन्थरा और एक शकुनी राम और युधिश्टर जैसे महापुरुषों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं तो हमारे खिलाब तो कितने मन्थरा हैं और कितने शकुनी करते हैं हम राज्ज में बने कैसे रह सकते हैं अध्यक्ष्टी शाद गाम राज्ज और सुराज जी की नियत ही यही है अध्यक्ष्टी राम राज्ज और सुराज की शाद नियती ही यह है कि वो एक बड़े जहटके के बाद मिलता है और इसी लिए मैं पूरे विश्वास से कहना चाहती हूं कि पूरे विश्वास से कहना चाहती हूं कि जिस दिन 28 तारीक की दोपहर को मेरे अधर्ण ये नेता अतल भिहारी वाजपई ने इस सदन में रानमंत्री पत से अपने त्याद पत्र की घोशना की थी हिंदुस्तान में उस दिन गाम राजजी की भूमी का तयाद हो दे हिंदुस्तान में उस दिन सुराजी की मियू पड़ दे दुर दर्शन के सामने जीवंत प्रसारन देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके अत्याद पत्र की घोशना के साथ करह उठा था यह अन्याय हुआ है अन्याय हुआ लेकिन अध्यक्ष जी अन्याय कभी यह स्वीकार नहीं करता कि वो अन्याय कर रहा है अन्याई तो अपने स्वार्थ को सिध्धान्त का बाना पहिना कर इस तरह प्रस्तूत करता है जैसे सबसे बड़ा न्याई कर रहा है और यही सदन में घटा धर्म निर्पेच्छता का बाना पहिन कर हम पर साम प्रदाइकता का आरोप लगा कर यह तमाम लोग एक साथ हो गए एक जित हो गए तहां था मेरे नेताने उस समय धर्म निर्पेच्छता बना प्रदाइकता पर राश्ट्रिय बहिस होनी चाहिए चाहते हैं हम हम चाहते हैं कि इस देश के संविधान निर्माताओं ने धर्म निर्पेच्छता की क्या कलपना की थी और इस देश के शासकों ने उसे किस वरूप में ढाल दिया इस पर राश्ट्रिय बहिस होनी चाहिए अब दक्ष जी हम सामप्रदाइक हैं हाँ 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 हम सामप्रदाइक हैं क्योंकि हम बंदे मातरम गाने की वकालत करते हैं हम सॉअ प्रदग हैं कि मुझा समाग के लिए लड़ते हैं हम कि माइन करते हैं हम साम प्रदाइग है क्योंकि हम हिंदुस्तान में गुर्चों के वंच और वर्धंक्या की बता रखता है हाँ अध्यक्षजी हम साम प्रदाइग है क्योंकि हम हिंदुस्तान में समान नागरिक संगिता बनाने की बात सकते है हम साम पुढ़ाइक है अच्छी क्योंकि हम काश्मेरी शाल्बार्टियों के धर्द को जबान देने के अच्छी ये सदुना है ये धर्म निर्पेच है दिलेगी सर्दों पर तीन हमाज सिखों का त्यान करने वाले ये तों करें अच्छी अच्छी आप तो साक्षी है मुझे क्या मैं हिंदू नहीं हूं मुझे को मंदित जाने से रोका गया और मुझे क्या में वास्ता है क्यार अच्छी आप तक प्रूश और मुझे का झाक झाणा की सांची वोग, अच्छी और मुझे focused नच्छी ये讲 को इवास्ता का बbliहते प्रस्ने हैं अध्यक जी, मैं कह रही थी, ये सेकुलर हैं, ये कॉंग्रेस जन्थ, दिल्ली की सड़कों पर तीन हजार सिक्थों का क्रियाम करने वाले, ये कॉंग्रेसमें सेकुलर हैं, और आप दिहार के साख्षी हैं, अध्यक जी, मुस्लिम और यादर का छोड़ बाइचा कर लाई की लाजरीक करने वाले ये जंतादाल वाले सेकुलर हैं, अध्यक जानता कि सदन में कितने अध्यक्ष काम कर रही हैं, मैं किवल आप से निवेधन कर रहा था, कि कोई सदस अगर बोल रहा हो, तो दूसरे सदस्यों को कम से कम हमारे जैसे लोगों को ये अनुवद देनी चाहि कि पॉन की बात हम सुन सके मैं नहीं जानता कि जो पर जो सम mata कि यंअ उनकी बात पूछ को सुनना चाहिए और जिन को उत्तर देना हो उप्तर देना चाहिए का अधुक्छी मैं उन्के स्कुलर क्रेडेंशल्स का जिक्र कर रह थी अध्यक्छी का अपने वोड़ बैंक को खुश करने के लिए निर्दोश रामभक्तों पर गोलियों से भूनने वाले ये सपावाले सेकुलर चकमा शर्रारतियों को भगाने वाले और घुसपैट्लियों को बशाने के वकालत करने वाले ये वामपंतीस सेकुलर सचाई तो यह है अध्यक्षडी कि हम सचाई तो यह है अध्यक्षडी कि चुंकि हम अपने हिंदू होने पर शर्मिन्द की महसूस नहीं करते हैं इसलिए हम तर्मिनल हैं इसलिए हम सामसदाइए और इस देश में जब तक आप अपने हिंदू वोने पर शर्मिन्द की महसूस नहीं करते हैं आपको इन तथा कतित बुद्धी जीवियों से सेकुलर होने का सेटिपिकेट नहीं मिल सकता है अज्यक्जी सेकुलर्जम की हमारी परिभाशा ये है कि एक हिंदू अच्छा हिंदू हो एक मुसल्मान अच्छा मुसल्मान एक सिख अच्छा सिख हो एक इसाई अच्छा इसाई और सब अपने अपने पंथों का अनुसरन करते हुए एक दूसरे के धर्मों का आदर करें ये हमारी परिभाशा है लेकिन इनका सेकुलर्जम हिंदू को गाली देने से शुरू होता है और अगर आप उस गाली देने के तारिकम में शिर्कत नहीं करते तो आप सेकुलर हो ही नहीं सकते और मैं कहना चाहती हूँ सरकार या ना सरकार हमें सेकुलर्जम की ये परिभाशा मानने नहीं अध्यक्षी आज से पहले तो केवल हिंदुत पर प्रश्चन लगाया जाता था हिंदुत पुशब्द के हमसे मायने पूछे जाते थे लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आखें दबदबा गई जब इस सदन में भारतियता शब्द पर भी प्रश्चन लगा हूँ आज से पहले तो कहते थे इंडियन नेस इंडियन निशनलिटी की बात कर सकते हो लेकिन इसी सदन में चर्चा के दौरान का गया मैं तो बहुत कद्र करती हूं मुरा सुली मारें जी के लेकिन उन्होंने आप कौन सी संस्कृति की बात कर रहा है भारत भारतियता क्या होती है मुझे था शायद इनमें से कोई बोलेगा एक उम्मीद चंदशेकर जी से जरूर थी पता नहीं क्यूं कौर्वों की सभा के भिश्व पितामे की तरह आप भी मौन सादे रहें अध्यक्जी मैं अपने मित्र मुरासुली मारंजी से बहुत अदब से यह कहना चाहूंगी भारतियता के माने कहीं पूछने जाने की जरूरत नहीं है अरे भारतियता कार्थ यही है कि भारतियता के माने यह है कि जम्मू के राजमा चावल और पंजाब की मक्गी की रोटी से लेकर दक्षन के इडली डोसे तक सारे आहर भारत वर्ष के आहर भारतियत आतार्थ यही है कि अमरनाथ से लेकर रामिश्वरं पर सारे तीर्थ भारत वर्ष के तीर्थ हैं आप पूछते हैं कि एक संस्क्रति के क्या माइने हैं तक्षी, एक संस्क्ति के माइने यही हैं कि शिव का भक्त अमरनाथ का जल लेकर रामिर्श्वरम के पए पखाडता है. यह एक संस्क्ति का टारण हुआ है कि पश्चिम बंगाल में जन्में हुए नसी चकाड़ी अपने बेचे का नाम सो मनाथ रखते हैं. यही है एक संस्कृति, यही है एक संस्कृति, मुझे संस्कृति का अधारण कहीं शब्द कोशों में देखने की जरूरत पही है, वो इस सदन में परिदक्षित नहीं है, लेकिन अध्यक जी सवाल यह है, कि यह किसी सामप्रदाइक के नाम पर इकठे नहीं हुए है, यह भी ओड़ा हुआ बाना है, यही कठे हुए हैं अपने गुनाहों के कारह, यही कठे हुए हैं, एक दूसरे को बक्ष देने की सौधे बाजी के जहां, यह अपने अप्रादों के बेप्रदा होने के भई से इकठे हुए हैं, अध्यक जी, यह साब कर दाइप कि नहां पुए हुई और हुई है। कि इसारा समझ रहा चाहिए मैं किसकी सांजेदारी की तरफ जिप्र कर रही हूँ अध्यक जी ऐसे नहीं हुआ कि कामन मिनमम प्रोग्राम में एक शब्ध करप्शन के पेंडिन केसिस के बारे में नहीं ये ऐसे हो गया आखिर चार लोग बैठे सारी चीज़ों पर चर्चा हुई लेकिन पूरे प्रोग्राम में से बोफोर्श गायब है सेंट किट्स गायब है, जेमेम गायब है, शुगर स्केंडर गायब है, पिस्यो डिस इंवेस्मेंट स्कैम गायब है, अरे जिनका धिंडोरा पीट के चुनाओ में गई थे, नर्सिंग राओ एपिटोम अफ करप्शन की चार्जशीट निकाल कर चुनाओ में गई थे, आज इसके उपर एक शब्द भी नहीं, और यूरिया स्कैम के उपर, कहीते हैं प्रदानमंत्री, लॉब टेक इस ओन कोर्स, कोई बचेगा नहीं, के वर मुक्ते मार कर कह देने से ये नहीं होगा अध्यक जी, आचरर क्या बोलता है, ये देखने बाला है, आज भी यूरिया स्क अध्यक जी आज बाला है, लेकिन दोनों के रिष्टेदार, दोनों के रिष्टेदार अभी नहीं पकड़े गए, पांच दिन का समय दिया गया, आफिर क्यों? इसलिए मैं कहते हूं, ये सांजेदारी सांपदाइता के नाम करने हुई है, ये सांजेदारी एक दूसरे को म कहा जाता ही, सरकार चलेगी नहीं, दोरेगी, पांच सार तक रहेगी, अरे मैं पूछना चाहती हूं, मेरे निता ने तो नहीं कहा, बयान तो पहला वी. जुभधनाइक आया पहला बयान इस गिन्मेंट फोल लॉट्ट एल इस गपनमने टीनट भाजै और हथ भाजवका क्वाजी निए के पैा बेट वॉट्रक ा चारिका भाजवका संबसें किस गहतक के हैं भाजपा के अध्यक जी मुझे तरक्ट करने की क्या जरू होता है पहली स्टेक पर छपी उसका जिक्र मैंने कर दिया बिनाय लिनों ने किया इसका जिक्र मैंने कर दिया दोनों चीज रिकार्ड पर आजाएंगा आगे बोड़ी नर्सिंग राउबू के हवाले से कहा गया कि चुनाव के लिए साथ महीने से एक साल के बीच में तयार रहना चाहिए यह बयान भाजपा की तरफ से तु नहीं आया इतने एंकर विरोधों के साथ जो सरकार चल रही है क्या सांजे नारान दत्तिवारी और मुलाहिम सिंग सांजे आज़े पीचु पत्लाइजी आप में और जेभी पत्नायक में क्या सांज है ममता बैनर जी और सुमनाथ चटर जी मैं पूछना चाहती क्या उत्तरा खंबी महिलाओं के सम्नान का सौधा करके नार अर्गत्तिवारी मुलाहिम सिंग की बदल में क्यों बैचे है कभी नार के हितों की अंदेखी करके करोना मिधी ने देवे गावरा को निका क्यों स्वीकार किया ममता जी अपने घावों की पीरा भूलकर आप सुमनाथ जी के साथ मतदान पैसे कर रही है ममता जी आपको बोलना इसके लिए ड्वांस नोटिस देने की कोई जरूरत नहीं है उनको बोल लेने की जी ठीक है आपका नाम आपकी पार्टी से आएगा तो बोल लिजे नाम को ले रही हूं मैं नाम क्यों ले रही हूं मुझे वो दृष ज़का तस्याद हे मेरी आउंखों में बसा हुआ है मैं राजिसभा की दर्शत दिर्वा में बैठी थी इसी सदन में नसिंग राओ जी की सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान हो रहा थी मैं वहां से बैठी देख रही थी एक वीलचेर के उपर ममता जी को लाया गया था यहीं बैठी थी वो चोटों से आए बुखर के कारण काप रही थी बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं ने उन्हें लाल कंबल उढ़ाया वहां बैठी हुई मैं उस समय कम्मिनिस्टों के हिंसक प्रवर्टी को कोस रही थी मुझे मालूम है ममता जी के विरोध के स्वर बहुत मुखर होते हैं लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को मान्यता देते हैं हम उनके विरोध के अधिकार को स्विक्रती देते हैं हम उनके आवाज को गैग करने के लिए उन पर हमला नहीं करते इसलिए पूछना चाहती हूं मम्ताजी से आज कि इस सदन में सी पीम के साथ बैट कर मत्दान करेगी और पश्चिम बंगाल में जाकर उनके विरोध की राजनीत करेंगी ये कैसी सांज है मम्ताजी ये कैसा धटबंगा अध्यक जी मैं जिक्र कर रही थी कि केमल व्यक्तियों में अंकर विरोध नहीं है जो कारकमों में अंकर विरोध जलगता है वह तो माशाल्ला जब इनका प्रोग्राम आया मिनमाम प्रोग्राम मैंने उसको आधिसे अंक तक पढ़ा एक बार मुझे लगा कि कुछ गलप गया यह हो नहीं सकता मैंने उसको दुबारा और पढ़ने के कुरंट बाद मेरे मुझे निकला वहां भारत के कम्मुनिस्क साथियों तुमने लेनिन से ये सिंतक का सफर एकी सफ़ता में पूरा कर लिया के के कंस्रेंस को मैं समझ सकती है कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है कुछ चीजों में सांचेदारी करनी पड़ती है मगर कोई शीर्शासन करके कलाबाज इठा जाएगा इसके उने ते अद्दक जी इसमें लिखा है इंशोरेंस सेक्टर निजी करन उसका कर दिया जाएगा और फॉरन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा मैं तो हैरान हुई क्योंकि एक साल पहले की बात मुझे जस्की तस्यात थी अद्दक जी आपके माध्यम से बताना चाहती हूँ मैं राजी सभा में याचिका समिती की अध्यक्षा थी कमेटी और पेटिशन की चेर परसन थी हमारी समिती के सामने एक याचिका गायर की गई एक पेटिशन प्रस्तुत की गई जिसमें ये लिखा गया था कि एलाईसी जी आईसी इंशोरंस सेक्टर को जो प्राइविटाइज करने की एक सिफारिश मलहोत्रा कमेटी की तरफ से आई है वो लादू नती जा ये थी वो पेटिशन और मैं आपको चौका दू ये बात कहकर वो पेटिशन किसी और ने काउंटर साइन नहीं की थी एक को प्रस्तुत करनी पड़ती है ये संयोग है कि चतुरानन मिष्र राजिसभा से मेरे साथ लोग सभा में आये हैं दो चार दिन में शाहिट के मंत्री भी बनने वाले हैं वो पेटिशन काउंटर साइन की थी चतुरानन निश्र नहीं और अध्यक जी मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लिमेंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस पेटिशन ये पेटिशन इंट्रक्ष्वस हो जाएगी इसलिए कम से कम इंटरिम डिरेक्शन गर्म्मेंट को दी जाए कि ये इंप्लिमेंट नहीं हूँ पेटिशन कमेटी के अध्यक्षा के नाते मैंने सरकार को डिरेक्शन दी जो जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आ जाया हम बहुत जल्दी इस कमेटी की रिपोर्ट देंगे तब तक मलहुतरा कमेटी के सिफारिशे लागू नखी जाए और इस याचिका समिती ने इस याचिका पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पुलिटिकल पाइटिस के लोगों को बुलाया थे सारे राजनातिक दल के प्रतेंजिया थे इसमें जागवात तेरिम अध्यक जी प्रेमियर घटा किस युनाइटिट फ्रंक्स का जनता देल आप कुछ कहना चाहतो आप मिनिस्टर है बोली है अगर कोई अब्जेक्स ने बूल बात है तो बताईए अगेंस्ट रूल हो तो बताईए यूर मिनिस्टर ना हो वो रेफर कर रही है एक ऐसे दोक्यूमेंट को जो हाउस में ले किया जा चुका है इसमें क्या है पद्यक जी उसी को उन्होंने बता उस प्रतिवेदल से करें दे वट कर रही हूं प्राइब प्राइब मिनिस्टर आए उड़ लाइग तो डोई रिटेंशन प्रीज प्राइब में देवे गाउडा जी सुना चेकर जी और चकुरान और मिश्र को सुना कर दुबादा कहना चाहूंगी मेरी बार्टी का पॉलिसी तो भारतियों के लिए खोल दो फॉर्मर्स के लिए मत खोलो लेकिन आप भी बार्टी का पॉलिसी पढ़कर सुना रही हूं मैं तो आपने शीर शीयासन की बात कर रही हूं जो कवाब आजे खाई यह सत्ता की अब्दी दौर में मैं इसको के वल ये पढ़के बता रही हूं कि सत्ता की दौर में मधोश होकर आदमी इतनी उलट बाजी भी खा सकता है कि पचास साल तक जिन नीतियों को लेकर आपने राजनीत की है आज वो राजनीति टोटल की टोटल एपसोलूट की एपसोलूट आप छोड़ देंगे सिर्फ इसलिए कि सत्ता लोलुता की दौर में या एंटी बीजे पिस्तांस के अंदर आपको कॉंग्रिस के साथ बचना है आपको जनता दिल के साथ बचना है इसलिए मैं आपसे कह रही हूं अध्यक जी यहां सदन में यह छोड़ सकते हैं लेकिन बाहर जब अपने अपने छेत्रों में जाएंगे इनका कार्करता इने छोड़ने नहीं देगा और यह अंत्या विरोद इस सरकार तो गिराने का कारण बनेंगे राम बिलास पास्वां कहते शर्त याद है वभी कह रहे थी नहीं यह सरकार तो चलेगी नर्सिंगाओ जी ने आज कह दिया चलेगी अरे भाई नर्सिंग राव तो मौंसादे बैचे हैं भूमिका निभाए यह और यह शरत पावार शरत पावार की भूमिका नहीं मैं भाई शरत यादम से केज़ा हुआ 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 है मैं इसलिए भाई शरत यादम से कहना चाहूंगी कि ये प्रयोग नया नहीं है मैं भाई शरत यादम से केवल इतना कह रही थी ये प्रयोग नया नहीं है ये प्रयोग आपके गुरु राज नारायन जी पहले कर चुके है बीज दिन के अंदर कॉंग्रेस ने समर्थन वापस लिया था और मेरे आधान ये नेता चंशेकर जी बैटे है चार महीने के अंदर इन से समर्थन वापस लिया था आप किस हार हार पर विश्वास कर रहे हैं किस हार आपके विश्वास कोई आधान होना चाहिए इपिहास सभी कुछ नहीं सीखा और मैं अग्रेस की बाट क्या करूँ मैं और मैं पोग्रेस की बाट क्या करूँ मैं तो भाई शर्द यादव से ही पूछूँ लिए, अपने समाजवादियों का इप्यास भी है, अभी कह रहे थे शर्द यादव, डॉक्तर या यहां पर थे, समाजवादियों के पास तो डॉक्तर लॉक्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हर समय मौझूद है या तूटो तो अट्यप जी अब तो कॉंग्रेस की जगे भाजपा को फ्रेम में रखकर शैतान से हाथ मिलाने की वखालत करना है शरत जी लगा फोले दिन की बात हो जब होगा सुधरो या तूटो और हो भी क्यों नहीं शरत यादव बहुत सही बात है पैसट लाख वाले मंत्री मंदल में और तीन लाख वाले बंदल में तो क्यों महीं बोलेंगे क्यों महीं बोलेंगे निश्चित दौर पर चंद दिनों की बात है जब यह होगा सुधरो या तूटो इसलिए मैं एक बात कहे कर अपनी बात समात करना चाहूंगे अद्यक्रमोदर यह जो यह जो कहा जा रहा है कि साटार 5 साल चलेगी 5 साल चलेगी नहीं अद्यक्री इस पुलिटिकल औरकेस्ट्रा विल डिस्पर्स इवन बिफोर दी शो बिगिन्स यह जो एक सामुहिक मंदली एक समुह गीत गाने के लिए आई है यह अपना अपना गालापने के लिए इतने आदी हैं कि गिम शुरू होने से पहले यह शिराजा बिखर जाएगा लेकिन हाँ जितने दिन यह देश आपके हाथ में रहे इश्वर इस देश की रख्ठा करें यह प्राइचना करते हुए विश्वास मत्ता दिरोग के वार्थावाणी न्यूस चानल यपटिक अपड़ुर राजुकिया सिनी विशेशालू स्पोर्ट्स मार्यू सांकेतिक परवायना मरेन्नो विश्वारणू मनमुन्दुकु तेस्तोंदे मरिन्त समाचारं करकू वार्थावाणी न्यूस चानल ली सब्सक्रेप्ट चुयांडी